नमस्कार किसान भाईयो, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल कीनू की खेती पर किसान भाईयो आज का वीडियो मैं जो आपके लिए लेके आया हूँ वो है पॉली हैलाइट पे जिसका ब्रैंड डेम आईसेल कंपनी पॉली सलफेट के नाम से इंडिया में और बाकी अधर कंट्रीज में जो है सेल करती है पहले हम पॉली सलफेट के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं पॉली का मतलब है कई सारे, मोनो का मतलब होता है जनर्नली सिंगल जो मोनो सलफेट है जैसे केल्शियम सलफेट है सिंगल केल्शियम है साथ में सलफेट है तो उसको मोनो सलफेट बॉल सकते है मेगनीशियम सलफेट है मेगनीशियम सलफेट है तो वो मोनो सलफेट है जिसमें मेगनीशियम सलफेट है इसी तरह polysulfate जो उन्होंने brand अपना रखा है उसका मतलब सीधा है poly का मतलब कई सारे polysulfate के अंदर calcium, magnesium, potassium तीनों के जो है sulfate form में available है इसलिए उसका नाम उन्होंने ICL company ने polysulfate रखा है सबसे पहले जो है polyhyalite हमें देने वाली ICL company ही है लेकिन अभी 2023 की research के अंदर ये 9th November 2023 का जो है एक data है जिसके अंदर woodsmith mine जो है वो भी England UK में खोजी गई है वो Near Bowlby mine के है जो हमारे 2027 के अंदर हमें सबसे largest polyhyalite का जो है stock deposit जो है वो हमें प्रदान करेगी खेर हमें polys hyalite है चाहें polysulfate है हमें उसकी खूबियों को जानने से मतलब होना चाहिए तो मैं आपको आज की वीडियो में फाइदे क्या-क्या है polysulfate के उस बारे में आपको मैं बताना चाहूँगा polysulfate के क्या-क्या फाइदे हैं हमें इसे समझने के लिए तीन चीज़ों को साथ में लेकर चलना पड़ेगा पहला aspect है nutrient की availability किसान भाई यो दुनिया में कितने भी जितने भी प्लांट है चाहे वो अपना fruit की crop है चाहे वेजिटेबल है वीट है कोई भी प्लांट है वो सीदे का सीदर nutrient जो है वो जमीन से organic और inorganic form में से inorganic form में लेना पसंद करता है inorganic form में ही लेता है for example जैसे अब आप screen पर जो देख रहे हैं जैसे nitrogen है वो nitrogen दो form में लेगा ammonium की और nitrate की form में अब ammonium पे charge positive है तो उसको हम cation बोलते है nitrate पे charge negative है आपने देखा है NO3 negative लिखा है तो उसको anion बोलते है कोई भी प्लांट है दुनिया के अंदर cation और anion की form में अपना nutrient को absorb करता है second जो आप image देख रहे हैं screen के ओपर इसमें मैंने यूरिया का आपको समझाने की कोशिश की है अब जैसे हम अपने खेत के अंदर यूरिया का छीटा मारते हैं और पानी लगाते हैं अब वो यूरिया डारेक्ट प्लांट नहीं ले सकता वो पहले ammonium iron में convert होगा तो प्लांट जो है ammonium भी लेगा उसके बाद वो नाइट्रो सोमोनाज और नाइट्रो बेक्टर जो हमारे सोयल के अंदर आल्रेडी मौजूद है microbes उस ammonium को नाइट्रेट में और नाइट्राइट में convert करेंगे नाइट्रेट कुछ लीच कर जाएगा कुछ नाइट्रेट जो है वो प्लांट लेगा है वो चाहे nitrogen है चाहे calcium है magnesium है कोई भी fertilizer है वो हमेशा केटाइन या एनाइन की form के अंदर जो है प्लांट उस nutrient को उस element को या उस mineral को absorb करता है यह हमारा first aspect है second aspect हमारा है pH मान का अब यह pH क्या है यह काफी सारी अगर आपने soil की report देखी होगी या अपने अपने खेत की मिट्टी का soil test कराया होगा तो first number पे pH मान दिया जाता है second पे organic carbon या organic matter होता है third पे इसी लिखा होता है जिसको electrical conductivity या विजुचालकता बोलते हैं तो पहले हम बात करते हैं pH की और polyosulfate हमें किस तरीके से help करता है pH को maintain करने में इसके बारे में किसान भाई यो pH का रसायनिक विज्ञान में मतलब है negative logarithm of hydrogen ion concentration या इसको हम सरल भाषा में कह सकते हैं hydrogen अनुकी शक्ती या और मैं आप आपको अच्छे से विस्तार से समझाना चाहूं तो इसको मैं क्या सकता हूं, जितनी भी रसायनिक रियाए हमारी मिटी के अंदर हो रही है उसको हम pH से नाप सकते हैं अब pH हमें है वो बताएगी कि हमारी मिटी के अंदर शारिय गुण ज्यादा आ रहे है या हमारी जो मिटी ए वो अमलय मिटी है पी-च का जो स्केル है स्टेंडड़ाइज वो 0 से 14 तक रखा गया है 7 अगर किसी की पी-च है तो उसको औदासीन मिट्टी या नूट्रल पी-च बोलते हैं और अगर 7 से पी-च ज़्यादा है तो उसको एलकलाइन सॉयल बोलते हैं अगर साथ से कम है तो उसको acidic soil बोलते हैं। साथ से ज़्यादा वाली soil का मतलब यह है कि उसमें शारिये जो है, वो गुन उत्पन हो रहे हैं, उसमें शार जो है बढ़ रहा है, लवन बढ़ रहा है। अगर pH किसी मिट्टी का साथ से कम है, तो इसका मतलब यह है कि वो अमल्य मिट्टी है, उसमें अमल की संख्या बढ़ती जा रही है। अब अलग-अलग area के vegetation के हिसाब से, soil structure के हिसाब से, climate के हिसाब से, soil का content है, organic matter के हिसाब से, pH different हो सकती है। अलग-जोन की pH लेते हैं, लेकिन हम normally जो है, fibrous root की pH लेने के लिए, जो हमारी soil की 15 cm की depth है, जिसे 6 inch हम माल लेते हैं, उसकी pH हम solution में लेते हैं, और उसका आंकलन हम करते हैं। अब भी आप screen पे जो image देख रहे हैं, उसमें दिखा है, 6.5-7.5 की जो pH है, उस पे जितने भी macro nutrient हम पहले discuss कर चुके हैं कई सारी वीडियोज में, nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium और sulfur, ये सभी क्या है, macro nutrient हैं। ये हमें 6.5-7.5 पे से लेकर अच्छे तरीके से available हमारे soil solution में रहते हैं, और plant का जो root hair है, उससे ये absorb, absorb और osmosis की तरफ से nutrient plant easily ले सकता है। जो बाकी के nutrient है, जैसे micronutrient iron है, magnesium है, boron है, copper है, zinc है, इनकी availability पांच pH से लेकर 6 pH पे अच्छे तरीके से होती है। इसका मतलब ये है किसान भाईयों मेरा समझाने का, polysulfate का जो pH है, organic element, जो polysulfate, organic mineral है, जो ICL company ने हमें सबसे पहले दिया है। तो उसका जो pH है, वो neutral रहता है, 7 pH है, अगर हमारी मिट्टी मान लीजिए कि असाम की soil है, जहां पे tea gardening होती है, नोर्मली pH acidic, मतलब 7 से कम pH वहीं होता है, जहां पे बारिशे काफी ज्यादा होती है, वहां पे iron और aluminium की अधिकता ज्यादा होती है, जमीनों में, वहां पे जो है, बौरान और मेगनीज की अधिकता ज्यादा हो सकती है, तो वहां जो क्या है, कि pH हमारी soil का 5,5,5,5,5,5,5 के आस पास जो है, वहां रहता है, तो उस केस में क्या है, बाकी न्यूट्रियंट जैसे nitrogen, phosphorus, potassium, magnesium, sulfur जो है, हमारे plant को available, बहुत ही कम quantity में रहते हैं, बारी बारी कि उनकी या में पता है कि microbial activity maximum जो है, साड़े छे साथ पी एच पे बैक्टिरियाल की activity सबसे ज़्यादा होती है, तो वह जो केटाइन एक्सचेंज के पैस्टी के थूँ अपना न्यूट्रियंट जो है, हमारे plant को देने ही पाते हैं, तो इसलिए productivity वहां कम रहती है, पॉल हमारे productivity के बारे में, काफी सारी research paper मैंने इसके polysulfate के पड़े हैं, जहां पर acidic soil है, वहां polysulfate आप ICL के जो अधिकारी वहां के reason के हैं, उनसे पूछ कर आप अपना polysulfate उसमें यूज कर सकते हैं, यह तो हुई acidic soil की बात, अब हम alkaline soil की बात करते हैं, alkaline soil की pH आपको मैंने ऩाफ से ज्यादा वाली pH जो होती है उसको alkaline बलते हैं, अब pH में कई सारी है, Australian soil बोलते हैं, sodic soil बोलते हैं, अब यह क्या होती है, alkaline soil वो होती है, जिसकी pH 7 से ज्यादा है, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 तक अगर pH है, चोदा में तो 10, 11 pH के बान में काफी जो crops है वो sensitive हो जाती है, वहां जर्मिनेशन के साथ साथ productivity की दिक्कत तो आनी ही है क्योंकि वो सोयल की प्येश जादा है न्यूट्रिन की availability बहुत कम रहती है Microbial activity उनमें बहुत कम रहती है तो normally जो प्येश जैसे हम हर्याना पंजाब की अगर किनुक फार्म्स की बात करें तो उसमें प्येश आठ से साड़े आठ के बीच में रहती है अब वो सोयल alkaline के साथ साथ saline भी है saline का हमें कैसे पता चलेगा तो एक जो electrical conductivity test है अगर उसमें जैसे कि ये रिपोर्ट में आपको दिखाते है electrical conductivity विद्धी चलगता जितनी ज़्यादा होगी उतनी ज़्यादा जो है उसका salt उसके अंदर मौदूद होंगे अब ये कौन-कौन से salt है वो titration के बाद soil sample लेने के बाद पता चलते है जैसे बीका नेर की soil की बात करते हैं तो वहां calcium carbonate के जो है वो ज़्यादा है क्योंकि वो जो weathering of rocks के कारण जो mineralization होता है immobilization calcium carbonate का ज़्यादा है तो वहां पर carbonate और bicarbonate के साथ ज़्यादा बनते हैं अगर magnesium add करते हैं तो magnesium carbonate और bicarbonate में convert हो जाते हैं और हमारे plant को available नहीं होते तो इसको तो बोलते हैं saline soil फिर sodic soil है जिसके अंदर magnesium carbonate ये calcium carbonate के साथ तो मज़ूद है bicarbonates भी हैं लेकिन उसके अंदर इन दोनों के quantity के इलावा sodium की जो quantity है वो बहुत ज़्यादा है sodium carbonate है sodium sulphate है sodium chloride है उनको हम sodic soil बोलते हैं तो जो polysulfate है वो एक ऐसा organic mineral हमें ICL company ने provide किया है जिसकी pH एक तो 7 है sulfate group के जितने भी salt है जैसे calcium sulphate है magnesium sulphate है जब हम soil में वो salt add करेंगे अपना by using जैसे हम polysulfate का use करते हैं और fatigation करते हैं तो जितने भी chloride और sulfate के साथ है चाहें वो calcium sulphate है calcium chloride है वो हमारी pH increase नहीं होंगे अगर मान लीजे हमारी soil की pH 8 है और polysulfate को हम उसमें add करते हैं तो हमारी जो soil की pH है वो 8 से कम बेशक हो सकती है जादा नहीं होगी तो इसका फाइदा एक यह है second फाइदा हमारे को polysulfate का यूज करने में alkaline soil में यह है जो soil मैंने आपको बताए सोडिक सोयल है जो सोडिक सोयल है जिसके अंदर सोडियम की quantity as compared to calcium और magnesium जादा है अगर उसमें हम polysulfate का यूज करते हैं तो sodium cation exchange capacity के जो उसे concept से sodium वहां से निकल कर calcium वहां आ जाएगा और sodium जो है वो लीच कर जाएगा तो यह भी हमारे लिए अच्छा है अगर pH हमारी बहुत ही ज्यादा है मान लिए जिए 9,5,9,10 pH है और उसको हमें ठीक करना है तो हम polysulfate का उसमें यूज कर सकते हैं sodic soil के अंदर ताकि जो हमारा sodium है वो replace होकर calcium आ जाए और हमारा जो sodium है वो leach कर जाए हमारे soil का pH दाउन आ जाए sodium की toxicity कम हो जाए तो यह है pH का concept तो आपने अभी जाना होगा कि pH किस तरीके से हम जो polysulfate का यूज करके pH अगर कम है तो उसको हम normal pH पे लाकर sodium calcium magnesium sulfur plant को available करवा सकते हैं और जादा है तो भी यह जो pH को हमारे कम करने में सहायता करता है थर्ड जो concept है वो है electrical conductivity का और salt index का electrical conductivity जैसे मैंने आपको बताया रिपोर्ट में हर जगा soil की mention होता है soil report जब हम करवाते हैं किसी lab में तो उसका मतलब है विद्चा लगता अब electrical conductivity जितनी ज्यादा होगी उसका मतलब यह है कि उतना salt की concentration हमारी जो soil solution में है वो ज्यादा होगी salt ज्यादा होने के नुकसान यह है किसान भाई एक तो pH का जो है वो लेवल बढ़ता है second कुछ salt की deposition ज्यादा होने के कारण और toxicity plant में जो है हमें देखने को मिलते हैं जैसे example के तोर पे अगर sodium chloride का salt अगर sodium की toxicity ज्यादा है तो बाकि न्यूट्रियंट जो plant को अविलेबल होने चाहिए उस pH पे वो अविलेबल नहीं हो पाते एक्सचेंज नहीं हो पाता केटाइन एक्सचेंज कापैस्टी कम हो जाती है उसकी वजह से water retention capacity पे फ़रक पड़ेगा काफी सारी जो factor है वो फिर role play करते हैं और हमारा जो plant की productivity है वो हम उसकी इतनी ले नहीं सकते salt की increase होने की वज़े से तो जो polysulfate है जितने भी इसके अंदर sulfate के group है जैसे calcium है magnesium है इसमें potassium है यह sulfate form में है अगर हमारी PS soil की art है तो art ही रहेगी बढ़ेगी नहीं इसका यह benefit है second यह जो जितने भी nutrient है जो हमारे polyhyalite या polysulfate के द्वारा हमें मिलते हैं यह leach नहीं होते प्लार्ट को धिरे धिरे जितने भी जुरूरत है वो अपना हिसाब से लेता रहता है क्योंकि यह एक ऐसे bond के साथ बंदे होते हैं कि यह leach होना इनका काफी मुश्किल हो जाता है तो यह leach नहीं कर पाते हैं तो जो आकरी concept है वो है salt index का किसान भाई यो जो भी हम fertilizer use करते हैं अपने खेत में अपने productivity को बढ़ाने के लिए जैसे यूरिया है डी एपी है मोपी है सोपी है अमोनियम सलफेट है नाइटरेट है और काफी सारे में पी है के एपी है पेंटंक साइल है काफी सारे जो salt है काफी सारे जो फटलेजर है वो salt ही है साल्ट इंडेक्स का आप समझने की कोशिश कीजिए किसान भाईयो मान लीजिए कि मैंने मोपी जो है किसी requirement है productivity अपनी अच्छी लेने के लिए 50 kg प्रतियकड के हिसाब से और मैंने उसको जो है 50 kg प्रतियकड के हिसाब से उसको मैंने क्रोप को जो है अपना सोयल के अंदर डाल लिया है अब कितना प्रसेंट जो है पोटाश अपने सोयल को मिलता है और कितना पोटाश जो फाल्टू का है उसमें रह जाता है तो इसी को salt index बोलते है माल लिजे जो 50 kg मैंने अपना पोटाशियम जो एमोपी है उसमें डाला है पोटाशियम एमोपी का जो salt index है वो नियर रवोट 100 के आस पास रहता है 100 salt index का मतलब यह है अगर उस प्लांट को 50 kg में से 30 kg के जुट है तो 30 kg की बजाए उसको 15 kg ही मिलेगा जो 15 kg बचा है वो या तो किसी unstable जो है salt की form में उसके अंदर हमारे solution में add हो जाएगा और वो toxicity increase करेगा इसी को salt index बोलते हैं तो जो polysulfate का salt index है वो बहुत ही कम है वो near about 34 के आस पास है सिरफ calcium sulfate का 8.1 है जो आप screen पे देख रहे हैं बाकि जितने भी हम salt use करते हैं MOP है, SOP है, ammonium nitrate है, potassium chloride है, इनका क्या है? salt index काफी ज्यादा है Salts ज्यादा होने से soil solution के अंदर दो तरीके के effect होते हैं एक तो क्या है, प्लांट अगर वो salt ज्यादा है वो लेता है तो उसके जो plant के जो cell है, वो अक्यूल्स में वो जो salt मुझूद होते हैं और कई सारे जो हमारे cells के function है, कोशिकाओं के जो function है, उसको disrupt करते हैं Second क्या है, हमारे soil के अंदर root zone के अंदर जो है, osmotic pressure फालतु का create होता है, जिससे क्या है water जो है, प्लांट धंग से ले नहीं पाता क्योंकि 60 जो है, वो ज्यादा है soil के अंदर, तो कई सारे factor ये मिलकर जो है, हमारे plant की productivity को decrease करते हैं तो किसान भाईयो मेरा जो आपको सला यही है कि आप polysulfate एक अच्छा organic mineral है, वो आप जो है use कीजिए उसे और इसकी जो dose है, वो आप अपने local market में जो ICL के अधिकारी है, उनका आप या फिर ICL की company का जो toll free number है, उस पे आप संपक कर सकते हैं, उनसे crop wise जो उसकी dose है, वो मिलते हैं अगरे लेक्चर में, नमस्कार धन्यवाद